और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि मेरा पहला पे आउट भी आ चुका है। यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं ये मेरा पहला पे आउट आ चुका है। तो इस यहाँ किस तरह से आ रहा है, क्या आ रहा है, मैं आपको सारा कुछ दिखलाता हूँ। जस्ट मिनट आपको यहाँ पे। हेलो गाइस, मेरा नाम है saidul और आप देख रहे हैं Crypto saidul। तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि PLCU Classic से plcu Ultima में कैसे स्वैप करना है, उसको मैं यहाँ पे दिखलाने वाला हूँ और करके पूरा बताने वाला हूँ कि किस तरह से यहाँ पे स्वैपिंग करना है। तो गाइस उसके लिए आपको वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना होगा, तब जाके आपको पूरा समझ में आएगा। और उससे पहले आपको एक काम कर लेना, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके इस बगल वाले बेल आइकन को दबा के ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए। तो गाइस अब चलिए यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि PLCU को किस तरह से स्वाइपिंग करना है PLCU Classic से। तो गाइस उसके लिए आपको सबसे पहले देख लेना आपका फंड कहाँ है, तो वहां पे फंड को क्लियर हो गया। उसके बाद यहाँ पे आपको आना है अल्टीमा फार्म वेबसाइट पे। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अल्टीमा फार्म वेबसाइट पे आया हूँ। यहाँ आने के बाद यहाँ पे आपको ये दिखेगा थ्री लाइन, तो इस थ्री लाइन पे आपको क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा नीचे अकाउंट सेटिंग, तो इस अकाउंट सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने क्लिक किया। यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर आपको क्लिक करना है, ये आपको यहाँ पे डबल लाइन दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको चले जाना है plcultima का वेबसाइट पे। यहाँ पे जो plcultima उसमें जाना है कि ना कि अल्टीमा फार्म के वेबसाइट पे। तो इस plcultima के वेबसाइट को हम लोग क्लिक करते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका खुल के आ जाता है plcultima का वेबसाइट। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह से इसका इंटरफेस वगैरह सारा कुछ यहाँ पे आप इसको देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से हम लोग को स्वाइपिंग करना है, तो उसके बाद यहाँ फिर से आपको क्लिक करना है इस बटन पे जो थ्री लाइन है उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्वाइपिंग के नीचे आपको यहाँ पे दिख रहा है स्वाइपिंग यूनिट्स, तो इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्वाइपिंग यूनिट्स के लिए आपको स्वाइपिंग करने के लिए आपको यहाँ पे देख सकते हैं उसका स्वाइपिंग करने के लिए मिनिमम अमाउंट आपका होना चाहिए 0.01 PLCUC। आप 0.01 PLCUC रहेगा आपके पास तभी आप इसको स्वाइपिंग कर सकते हैं। और यहाँ से आपको बहुत सारे स्वाइपिंग के लिए मिल जाते हैं कॉइन वगैरह, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आप बहुत सारे स्वाइपिंग कर सकते हैं। इसी तरह से आप सबसे हाईएस्ट में अभी देखें तो 1000 का है जिसको आप यहाँ पे कर सकते हैं, और मिनिमम यहाँ से 0.01 PLCUC को आप स्वाइपिंग कर सकते हैं। तो गाइस इसको स्वाइपिंग किस तरह से करना है उसके लिए आपको यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे जैसे कि मैं सबसे छोटा वाला कर रहा हूँ 0.01 PLCUC का, तो यहाँ पे इसको स्वाइप करने के लिए इसको डायरेक्ट आपको क्लिक करना है इस स्वाइप के बटन पे, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको यहाँ टिक करना है। टिक करने के बाद I agree पे क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करने के बाद जस्ट आपका यहाँ पे खुल के आएगा, मैं दिखलाता हूँ आपको।
तो गाइस जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं PLCU Classic पे ऑर्डर नंबर यहाँ पे आ जाता है, ट्रांजैक्शन will expire, मतलब 24 घंटा के अंदर ये ट्रांजैक्शन एक्सपायर हो जाएगा। वेटिंग फॉर ट्रांजैक्शन के लिए देता है। यहाँ पे आप क्यूआर कोड देखने को मिलता है और यहाँ पे एक एड्रेस वगैरह देखने को मिल रहा है। और नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं PLCUC जो हम लोग का कितना का हम लोग ले रहे हैं उसको यहाँ पे दिखलाता है। तो गाइस यहाँ पे आपको डायरेक्ट कुछ नहीं करना, सिंपल से आपको यहाँ पे इसको क्लिक करना है, इसको कॉपी करना है, नीचे एड्रेस को यहाँ पे इसको क्लिक करने के बाद कॉपी करने के बाद यहाँ पे अगर आपको, आपको दिखलाता हूँ यहाँ पे फंड में, जैसे कि आपका कॉइन्स बिट पे है तो कॉइन्स बिट पे आने के बाद यहाँ किस तरह से करना है उसको मैं बतला रहा हूँ। यहाँ पे आने के बाद PLCUC आपको सर्च करना है, ठीक है। आपका यहाँ फंड PLCUC coins bit में है तो आपको इस तरह से करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको विड्रॉल पे क्लिक करना है, ठीक है। और इस तरह से इसको यहाँ पे पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद फिर से आपको यहाँ पे आना है। यहाँ पे आने के बाद इसको आपको यहाँ से फिर से जो अमाउंट वाला है PLCUC उसको आपको यहाँ से कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आपको फिर से इसको डाल देना है। यहाँ डालने के बाद आपको यहाँ पे जैसे मेरा बैलेंस नहीं है, नहीं है इसलिए यहाँ मेरा नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा, बैलेंस रहेगा। उसके बाद यहाँ से आप विड्रॉल करोगे, विड्रॉल करने के बाद आपका मेल में वेरिफिकेशन कोड जाएगा, उसके बाद आपका यहाँ पे पेमेंट हो जाएगा कुछ देर में, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा नहीं है, तो मेरा है क्या अल्टीमा वॉलेट पे, तो यहाँ पे मैं अल्टीमा वॉलेट पे चला जाता हूँ। यहाँ पे आने के बाद जस्ट यहाँ पे हमको क्लिक करना है, जैसे कि आप देख सकते हैं मैं PLCU Classic पे, तो यहाँ पे आपको सेंड पे क्लिक करना है। सेंड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टैप करना है zero point zero zero और जीरो पॉइंट जीरो वन है ना, तो जीरो पॉइंट जीरो वन हम लोग को टैप करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको डायरेक्ट चले जाना है इस वाले ऑर्डर वाले पेमेंट वाले सेक्शन पे। यहाँ पे आने के बाद इस एड्रेस जो यहाँ पे है इसको आपको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आपको जस्ट पासपोर्ट डाल लेता हूँ। पासपोर्ट डालने के बाद यहाँ पे आपको पेस्ट करना है, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे पेस्ट किया। पेस्ट करने के बाद आपको एक बार मिला लेना है। यहाँ लास्ट में आप देखो फाइव वाई ए, ठीक है, और यहाँ पे आप हम लोग देखें तो यहाँ भी फाइव वाई ए है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको जस्ट सिंपल से कुछ नहीं करना, यहाँ पे आपको बस यहाँ आप सेंड पे क्लिक कर देना। सेंड पे क्लिक करने के बाद जस्ट ये हमको पेमेंट हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं congratulation the transaction has been send और processing and will soon appear in the list. तो गाइस कुछ ही देर में अभी इसका पेमेंट हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ से अमाउंट भी कट चुका है। यहाँ पे मेरा जीरो पॉइंट जीरो जीरो टू था और अभी आप यहाँ से कट चुका है, और यहाँ से कटने के बाद यहाँ पे वो अमाउंट अभी कुछ ही देर में यहाँ पे ट्रांजेक्शन हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब जस्ट वहां से मैंने ट्रांजेक्शन किया और यहाँ पे तुरंत एक्सेप्ट हो गया, मतलब एक सेकेंड भी नहीं लगा और यहाँ पे ट्रांजेक्शन तुरंत कंप्लीट हो जाता है। तो बहुत ही फास्ट एकदम चल रहा है, ये आपको दिख रहा होगा जैसे कि ट्रांजेक्शन। तो गाइस यहाँ पे आप जस्ट यहाँ पे अब आपको मैं दिखलाता हूँ, ये तुरंत हो गया। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि मेरा पहला पे आउट भी आ चुका है। यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं ये मेरा पहला पे आउट आ चुका है।
तो इस यहाँ किस तरह से आ रहा है, क्या आ रहा है, मैं आपको सारा कुछ दिखलाता हूँ। जस्ट मिनट आपको यहाँ पे नीचे आपको जाके दिखलाता हूँ। यहाँ पे आपको देखो first year, second year, two third year, fourth year और यहाँ फिफ्थ ईयर, टोटल पांच सालों का रहेगा। तो यहाँ पे आपको जस्ट थोड़ा सा मैं यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे जाता हूँ और यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे मेरा आपका देख सकते हैं फर्स्ट ईयर जो पहला साल, यहाँ पे आप देखो अमाउंट मेरा zero point zero G triple four zero one six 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 P L C U आया, ठीक है। उसको मैं अभी तुरंत निकाल सकता हूँ। मतलब आप जैसे ही आप स्वाइपिंग करोगे तो आपका फर्स्ट वो तुरंत ही आ जाएगा, जिस दिन आप करोगे उस दिन। तो इसी तरह से मतलब वन मंथ में, मतलब वन ईयर में टू परसेंट आएगा, वन ईयर में टू परसेंट आएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देखते हैं वन ईयर में, तो यहाँ से आपको बारह मंथ तक आएगा टोटल। यहाँ पे आपको जैसे दिख रहा है बारह मंथ तक, यहाँ पे आपको बारह महीनों तक आपका आएगा, बारह महीनों में आपका टू परसेंट मिलेगा। और यहाँ अगर देखें मंथली तो zero point one eight nine के करीब आ जाता है आपका पर मंथ यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे दूसरा ईयर में हम लोग चलते हैं, यहाँ पे ओ दूसरे ईयर में ये अभी नहीं जाएगा, ये जैसे कि ये वन ईयर में कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप सेकेंड ईयर का देख सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पे आपको दिखला रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट ईयर में कितना मिलेगा, zero point triple zero two P L C U मिलेगा हम लोग को पहला साल में। उसके बाद सेकेंड ईयर में zero point triple zero five P L C U मिलेगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे तीसरा साल जो रहेगा zero point double zero one P L C U मिलेगा। उसके बाद चौथा साल में zero point double zero two P L C U मिलेगा। उसके बाद फिफ्थ ईयर में zero point double zero six three P L C U मिलेगा। मतलब वन ईयर में ये पूरा रिटर्न हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ ये जस्ट मिनट, यहाँ स्वाइपिंग कब किया उसको यहाँ पे आपको दिखलाता है। जैसे ऑर्डर नंबर यहाँ पे आपको दिखलाएगा स्वाइपिंग यूनिट, और आप कब किए उसको यहाँ पे देख रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा वन मिनट पहले हुआ, जस्ट वन मिनट अगो यहाँ बोल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको आया, तो उसके बाद यहाँ से आपको पे आउट किस तरह से निकलता है, क्या निकलता है, इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, उस पर आपको पूरा डिटेल से बतलाऊंगा किस तरह से PLCU जो स्वाइपिंग होके आ रहा है उसको पे आउट किस तरह से निकालना है। तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, एक व्लॉग मैंने बनाया जो कि PLCultima का व्लॉग है, उसको आपने नहीं देखा है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक डाल दे रहा हूँ, उसको आप जाके यहाँ से देख सकते हैं।